सनातन अमर आत्मा परमात्मा रुपले अनन्द मात्रमा सबै सधै रई रई रणलै आत्मा ग्यान को दैनिक परवचन कारेक्रम अखंडा सुखा अद्वैत प्रदित बलराम जिसी स्वरस्वतिको सात्मा हर एक देन दिवसो एक पैंतालिस वजे देखी सबेलाई प्रेमले अविवादन आनन्द मिलन संभव हुँच जियान मात्रमात्रै रई दुख चिंता डर प्राप्त भाहिरांच एतिन सरीरलाई मानिरनुमात्रै इसकारणले आमले आनन्दे आनन्दमा इस्थाई रुपमा अमा रुपले संधेक लागी एदि रही रहना चाहांच हो गने तेशको लागी आत्मा जयान रामररे गरने परने हुँच चिनकी केवल आत्मा मात रही रहनु बात्रै आनन्दे आनन्द पाई रहनु सभई को लागी संभव हुच चिनकी आत्मा बन्नाले एक अधुतिय परिपून बस्तु होतिय। त्यों चाहिने संधाई रही राखेगो। परिपून रुपले रही राखेगो। संसार का आमी जती चाहूं। आमी अरुको इच्छा हो आनंदय आनंदमा इस्थाई रुपले रही राखेगो। जसरी होंचा। अब यह पूरा करना लाई आमीले विशेश रुपले आत्मा लाई नही। आमीले राम्रारी जियान गरनु पर्णे नहीं होंचा। इसको बिकल्प चाहिना। यह बंदा अरको उपाय चाहिना। किना कि संसार मा जती पनी योगा आदी साधन अरू। जती पनी चाहू परमात्मा मा पुग्ण सकीने साधन अरू। तो मूल ठाउं चाहिने आत्मा नहीं हो। मूल इस्थानिया आत्मा मात्रे हो। अधिसलाई कती पहले आपनो भासा में आपनो रूप में आपनो तरिका बाट बताईये को हुँँच। तर तो केंदर बिंदु चाहिने आत्मा नहीं हो। किना मानिया आत्मा अमर हो। यह शोल इस इम्मोर्टल यह परशिद्ध हो। अमिले चाहिने यह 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 अथार्चा जानना को लागी.. यह दूपरशंगलाई आमेर है भुजना परन्य हुँच। और अनन्द अनन्द पाउँ नको लागी.. आत्मा ग्यानने गरे र आत्मामा परिणती भाय की हुँँआए हुनु पर्छ। पर आत्मा रूपले आपनो ठिती भायके हुनु पर चौौ। ठिती वेला मात्रे आनन्द मा रहे रहनु शबय गलाई संभव पुनचौ। तियो ठिती मा जानन न सके। तिसला श्वीकार न गारे। यह शरीर रह को छए शरीर पनी तिन पर गारले रह को छए यह रहे रही को कारण途र कईले चिन्ता कईले दुखसकाM सुखस पयों सीब्स आई पनी फिरत लूकिये के भी ईको सुखसे ईंथ और दुखस 두र्षस दुखस कर दिनके सम्हीं, शरीर को भी प्रिभाने दिये जाती सुखवर को आमी अनुभब गर्छौं तेस भित्र भेरे दुखरने का होँचा तेसे दुखर है सुखव शरीर को ठिति मां कसे लाई बने कौय बने शमभब भाई ना तेस दुखर है राइन्द के सकी आनानंद चिने रहा, जाने रहा, आत्मा रूपले, अमार रूपले, परिपोन रुपले में मोधत्ते. यह पर्षंग अर्थात उसमा सास्त्र पर्मान, अथора युक्ति पर्मान अथा अनुभव पर्मान भनेशंद रहा में हैं, शास्त्र पर्मान में पर्षिद्ध गीता, अस्टाबकर गीता छो तिसको पहिलो परकरण को चौद स्लोक में, परकरण ग्यानी अस्टाबकर ले, आपनो शिश्य, मिधिला धिश, जनक लाई ःस पर्षिद्ध उसक छो बुणी असपर्षिया शिष्य जनक लाई भताऊवन भाच पर्षिद्ध। आठधा शिश्य जनक को कश्तो थिती थियो भने ? वहले जशरी पनी आत्मग्यानगर्ना चाहन होने इती काते जसरी पनी ज्यान गर नहीं चाहनु हुन्तियों अर्थात आत्मग्यानु और संसार नाश्वान भयकोनाले संसार वाट पून बैराग्या रुपमा रहन पनी चाहनु हुन्तियों यस्तो थिती शिशय जनको थियो रा हमिले पनी यृदी रामर्यरी ज्यान गर न चाहां छोह हुने बादत मालमा रामि मुक्त होने चाहां हुने शाथै नास्वान संसार वाट बैराग्या रामरशवागालीनाच चाहां छोह हुने आइमी ले अनुभूती गर्णु बाट अमरे शफलता मिलच तेसमा की बन्ये को चा बने नेपाली में अर्थ अदेपी ते समस्किर्ट मा चा रशवाईले नेपाली भुजने वनाले नेपाली भाषा में बन्ये परत्ना बन्ये कुछ भड़ूता में देरे प्यार हो गरेले अशिशर आजले हमालेता हे पुत्र शम्मा बन्यावाच हे प्रिया पुत्र बन्यावाच वाले यो देहा भीमानले अर्था देहामा अपु बुद्धी पईली देखी गर्धे आयको हुनाले संधाई बंधन भाई राखेकु छाओ, त्यसेले शरीर मां म बुद्धी मेरो बुद्धी भन्ने जो बंधन हो, यह ज्यान रुपी तरवार ले त्यों बंधन लाई तोड़ा, त्यों बंधन लाई नस्टगरा रा शुखमात्र ले रही रहू, यह जरी त्यों चाओद स्लोक में पर्थम परकरण में, अस्टा पकरण गीताव को में, यह जानी त्यां देखाईएकु छाओ, वियो शरीर वास्तम में अमरो शूरुको शोरुको अर्था शरीर आखेकु अर्था शुरुको शुरुको शु और शुरुको शुरुको शु, मुली शुरुप तो आमरो आत्मा ने थियो, परिपोन आत्मा रुप ने थियो आमरो तरहा हमी ले आपनो सो रूपलाई ब्यवास्था गरदा बाहीरी मुखी द्रिष्टी दिना भावनामा बगदा हमरो चाहिने धेरेकाल यो शरीर रूप में अनेक परकार को योनी में अनेक योनी घुम्दै फिड़ जै यो शरीर रूपले निरंतर परम्परा गत्मा आई राखेको चाह अब यो शरीर सामान्य रूपले शरीर जुन आखाले देखिन चा योडे शरीर ला आमीले भूजद चाहूं तरह बास्ता में शरीर बनना ले तींटा शरीर ले आमले जयल अगलो अला या अच या कालो या गोरो या जस्तो होला या सरीर तेयो शरीर में भधें आउज बढ़ा बढ़ता मैल मा त्यो बन्ना बढ़ी चाहिनी सम्मग छाहिना। गटी में एक दी मिनेट पने उनना सक्षा क्याने कि शरीर ता जेत विला बन डालना सक्षा निए तेस्तो छाहिनी शरीर। स्वभाई को बढ़ी में शाद्याट से बढ़ता। अरको दोसर शरीर चाह शुक्षम शरीर जो आठाले देखिनना तर अनुभव मा थाओंचा। जसतो अवाम, म्हान बयों , बुद्धी बयों , चित्य बयों , अहंकार बयों . अनी ज्यानेंद्रिया बये ं कर्मेंद्रिया बये , प्राण बये इनुआरै इं राजयमों ताय लिए ग्या रुप में आाइ यह देखिने ताय नावा आपना आयू आवदी रहता सम्मलाई मन बुद्धी चित अंकार बनने तो यह संगसंगी वितर बाट रही रहा है अजला चाहने शुक्षम शरीर है दोसरो शरीर यह से लिए गुमाई रहा है कोंच यह नी पलना जन्नमार तेस पजी पलना जन्नमार ईयो चाहने चुल शरीर साय डिट सहे बर्समा मरतो पन यह सुक्षम शरीर चाहने यह गुमिर रहा है अच्छुया चाहने यह से लिए मारने आई mods वा खाल ci when you are वित्युद्धी बनने भनाई पन यह लिए लिए रहा है अवत्यसरीर कहिए बैज दिस्तना बीजारीर भाँचे। निकल्याने से फिर इस्थानीर भाम न Day विगर युट कारूल कात्वर भाम उधन्याailable पुछारीना कॉंचे अजना पहली पहली स्री இत्रावा उड़े ख़ड यह उड़ा ने ख़ड़े फिर कॉनार औरूषी दोक्रम क्लिए इस्ठानी हो कारण चरिर हो अध्यान जरम चरिर ब questi था ने सरीर उनान जरम के विद्धी, इसमा आपसे उतक बंध अफनी पुति विद्धी शरीर में जिंदा विद्धी आत्मारूपी ज्यान को तरवार ले आत्मारूपी ज्यान मां तीन शरीर रहित भाक होनाले त्या आनन्दे आनन्द अमरत परिप्रुणत एक अधुदियो रूप मां रहितावनु सम्भाव बन्च तेसले यो ज्यान आत्मा ज्यान रूपी तरवार ले शरीर मां मर मेरो बुद्धी भन्ने जो बन्दन च तेसलाई तोड़नु परच अनि मात्रे सदाशुख आनन्दे आनन्द पाईरानु सबैक लाई सम्भाव पुण्छ यो चाहिने आत्मा ज्यान बाट मत्रे सम्भाव पुण्छ आत्मा परिपुण हो यो असंग हो शंग रहित परिपुण सबैक भितर रही राखेको एस्तो बस्तो आत्मा इसेले संसार कायमी दे संदेशुक सान्ती मा आनन्दे आनन्द मा रहिरानु एक मात्र उपायो जुन यो कारेक्रम में आत्मा ज्यान के विश्ये में प्रमुक्रुले देखाई रहिएको छा आज अको पर्संग एतिने यो बाकी भोली उन्ने छा तवस्तमा लाई जय पस्पतिनात